तो क्या आपके snapchat अकाउंट में कोई चैट डिलीट हो गया है और वो जो चैट डिलीट हुआ है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था और आप उस डिलीट चैट को दोबारा से रिकवर करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही snapchat का यूजफुल वीडियो लेकर आते रहते हैं। गाइस चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपना snapchat अकाउंट ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद अगर आप फोटो लगा रहेंगे तो फोटो शो करेगा, नहीं तो कुछ इस तरह का शो करेगा। तो इस पर आपको कर देना है क्लिक। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग का आइकॉन है, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और आपको उस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपको स्क्रॉल कर नीचे जाना है। और नीचे जाने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ माई डाटा, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। और नीचे आने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ ईमेल एड्रेस, तो जो आपके पास करंट ईमेल है यहाँ पर आपको अपना करंट ईमेल यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। और नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ कंफर्म your email address, तो जो आप ऊपर में ईमेल डालेंगे वही ईमेल आपको नीचे भी डालना है, ठीक है।
तो देख सकते हैं दोनों जगह अपना सेम ईमेल फिल कर दिए। और आपको अपना ईमेल फिल करने के बाद यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ सबमिट, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको अपने snapchat अकाउंट का पासवर्ड फिल कर देना है। तो देख सकते हैं अपने snapchat अकाउंट का पासवर्ड फिल कर दिया और पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ कंटिन्यू, इस पर आपको कर देना है क्लिक।
और आपको अपने होम स्क्रीन पर चले आना है और होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपना जीमेल अकाउंट ओपन करना है। और आपको अपने जीमेल अकाउंट ओपन करने के बाद जो ईमेल आप वहां पर दिए हैं उस ईमेल पर snapchat की तरफ से एक मेल आएगा। तो देख सकते हैं snapchat की तरफ से एक हमको मेल आ चुका है, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और उस मेल पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ क्लिक है और इस पर आपको कर देना है क्लिक। और आपके सामने क्रोम ब्राउजर का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको क्रोम ब्राउजर पर कर देना है क्लिक। और क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको अपने snapchat अकाउंट का यूजर नेम और पासवर्ड डाल देना है। और आपको अपने snapchat अकाउंट का यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ I am robot, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ लॉगिन, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ your data is ready और यहाँ पर देख सकते हैं ब्लू कलर का लिंक शो कर रहा है, तो इस पर आपको कर देना है क्लिक। और जो आपका डाटा है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं जो मेरा डाटा है डाउनलोड हो चुका है और आपको बैक करके अपने होम स्क्रीन पर चले आना है और आपको अपना फाइल मैनेजर ओपन कर लेना है। और आपको अपना फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद डाउनलोड नेम के फोल्डर में आपको डाटा देखने के लिए मिल जाएगा। तो देख सकते हैं जो मेरा snapchat की तरफ से डाटा डाउनलोड हुआ है यही है और ये जो डाटा है जेपीजी फाइल में है, ठीक है। तो इसको पहले आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो एक्सपोर्ट करने के लिए इस पर आपको कर देना है क्लिक और यहाँ आप देख सकते हैं साइन का लोगो आ रहा है, इस पर आपको कर देना है क्लिक और आपका जो डाटा है एक्सपोर्ट हो जाएगा। और यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ एच टी एम एल, इस पर आपको कर देना है क्लिक। और उस पर क्लिक करने के बाद आपका snapchat के डाटा जितना डिलीट हुआ है वो आपके सामने शो हो जाएगा, ठीक है। आप अपना डिलीट चैट को देखना चाहते हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ चैट हिस्ट्री, इस पर आपको कर देना है क्लिक और आपके सामने क्रोम ब्राउजर का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर आपको कर देना है क्लिक। और उस पर क्लिक करने के बाद आप जिनसे जिनसे बात किए हैं, जो भी बात किए हैं आपको सामने शो हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने snapchat के डिलीट चैट को देख सकते हैं और आप अपने snapchat के डिलीट चैट को नहीं, आप अपने snapchat के ऑल एक्टिविटी डाटा को भी देख सकते हैं। तो हमें उम्मीद है वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जरूर कर ले, क्योंकि इस चैनल में हर रोज आपको कुछ नया सिखाया जाता है जो आपको नहीं पता हो। तो आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, जय हिंद।